हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एकदम अलग तरह के नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे हम सिर्फ चार रोटियों से इस नाश्ते को तैयार करेंगे। बहुत यूनिक तरीका है, अगर आपने नहीं ट्राई किया होगा तो ज़रूर करना, आपको बहुत पसंद आएगा। बनाने में बहुत ही आसान, झटपट बन जाता है और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट, क्रिस्पी और खस्ता भी बनता है। तो इसके लिए आपको वीडियो को पूरा वॉच करना होगा, आपको तभी समझ में आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए यहाँ मैं एक कप मैदा ली हूँ और एक कप गेहूँ का आटा। आप या तो दोनों आटे का भी यूज़ कर सकते हैं या सिर्फ मैदे का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैं दोनों एक एक कप ली हूँ। अब इसमें मैं आधा चम्मच के करीब कलौंजी डाली हूँ और ये आधा चम्मच अजवाइन, जिसे मैं क्रश करके डालूंगी, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अजवाइन को हमेशा क्रश करके ही डाल लें। और यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक। इन सबको हमें अच्छे से मिक्स करना है। अब इसमें तीन चार चम्मच तेल डालेंगे और इसे हमें अब मोयन करना है। मोयन आप जितना अच्छा करेंगे हमारा नाश्ता उतना ही अच्छा बनकर तैयार हो गया। जब इस तरह से मुट्ठी बंध जाए तो समझिए अच्छे से मोयन हो गया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका हम एक डो तैयार करेंगे। डो ना ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ज़्यादा सॉफ्ट। नॉर्मली जिस तरह से हम लोग घर में रोटियां बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही होनी चाहिए। यहाँ डो तैयार हो गया है। अब इसे हम ढककर पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट पर रख देंगे। तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेंगे। यहाँ तीन मीडियम साइज़ के आलू को बॉयल कर ली थी और उसे मैश कर ली हूँ। अब इसमें दो चम्मच में चावल का आटा मिला दे रही हूँ।
इससे हमारा
हमारा नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। और दो से तीन चम्मच कद्दूकस किया हुआ गाजर, आधी बारीक कटी शिमला मिर्च, आधा बारीक कटा हुआ प्याज और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ी सी धनिया की पत्ती, एक चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच जीरा और थोड़ी सी हल्दी कलर के लिए और काला नमक टेस्ट अकॉर्डिंग। आप प्लेन नमक भी यूज़ कर सकते हैं और आधा चम्मच गरम मसाला। इन सबको हमें अच्छे से मिक्स करना है। आप हाथ से या चम्मच से किसी से भी कर सकते हैं। यहाँ मैं हाथ से अच्छे से कर ले रही हूँ। सारी चीज़ें देखिए यहाँ अच्छे से मिक्स हो गई है। हमारी स्टफिंग बनकर तैयार हो गई है। इसे हम साइड में रखते हैं। जिस डो को हम रेस्ट पे रखे थे उसे लेकर सरफेस पे थोड़ा सा आटा लगाकर इसे हम अच्छे से मसल लेंगे और इसे हम एक बराबर चार भागों में डिवाइड करेंगे। फिर इन चारों का हम लोई बना लेंगे। तीन को हम एक साइड में रख देंगे और एक लोई को लेकर उसे हम बेलेंगे। हमें रोटी की तरह पतला और उससे थोड़ा सा बड़ा बेलना है।
हमें इसे पतला ही रखना है, जिस तरह हम पतली रोटी बनाते हैं वैसे ही, मोटा नहीं रखना है। देखिए हम इतना पतला बेले हैं। ऐसे ही बाकी का मैं बेल ली हूँ, यानी कि पूरा टोटल यहाँ मैं चार रोटी बना ली हूँ। तीन को हम एक साइड में रख देंगे और एक को रखकर उसके ऊपर आप घी या बटर कुछ भी लगा दीजिए। मैं यहाँ चारों तरफ अच्छे से घी लगा दे रही हूँ और इसके ऊपर थोड़ा सा आटा स्प्रेड कर दे रही हूँ। फिर दूसरी रोटी को उसके ऊपर रखकर फिर वैसे ही घी लगाकर फिर उसके ऊपर आटा स्प्रेड कर देना है और फिर रोटी रख देना है। यही क्रम हम करेंगे। इसी तरह से मैं चारों रोटी को एक के ऊपर एक रख दी हूँ।
अब हल्का सा हाथों से प्रेस करके इसे हमें थोड़ा सा और बढ़ाना है। रोटी से बड़ी साइज़ में बेलना है।
फिर इसे हम ऐसे काट लेंगे, स्क्वायर शेप में हमें इसे बनाना है। एक्स्ट्रा पार्ट हम निकाल देंगे। अब बीच से ऐसे काट लेंगे, इधर से और इधर से बीच से काट लेंगे, जैसे हम प्लस का साइन बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही। अब बीच साइड में हम जो काटे थे उसके ऊपर वाले हिस्से में ऐसे हम स्टफिंग लगा देंगे पतले लेयर में और हाथ से इसे प्रेस कर देंगे स्टफिंग को। दूसरे साइड में भी ऐसे लगा देंगे। हमें हाफ हाफ स्टफिंग लगाना है, पूरे में नहीं लगाना है। फिर नीचे वाले साइड को ऐसे फोल्ड करके हाथों से प्रेस कर देंगे। अब दूसरे वाले को भी ऐसे फोल्ड करके हाथों से प्रेस कर देंगे। एक को हम साइड में रखते हैं और एक को थोड़ा सा और प्रेस करके इसे हमें थोड़ा सा बढ़ाना है। अब इसे हम काटेंगे। हमें ऐसे ही पतले पतले स्ट्रिप में काटना है, ज़्यादा चौड़े में नहीं काटेंगे, लगभग आधा इंच के बराबर।
ऊपर का थोड़ा सा छोड़कर हमें नीचे तक पूरा काटना है। ऐसे मैं पूरा काट ली हूँ और एक एक स्ट्रिप को लेकर गोल गोल घुमाकर हमें ऐसे डिज़ाइन बनाना है। बहुत ही अच्छी डिज़ाइन लगती है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है, एकदम यूनिक तरीका है। आप ऐसे कई तरह की डिज़ाइन बना सकते हैं। देखिए कितनी आसानी से बन भी जा रहा है। ऐसे एक एक स्ट्रिप को हाथों में उठाकर ऐसे गोल गोल हमें घुमाना है।
ऐसे ही पूरे डिज़ाइन को बना लेना है। नीचे के साइड में एक बराबर करके हल्का हल्का हाथों से ऐसे दबा देना है। अब ऊपर के साइड में हाथों से पकड़ के ऐसे राउंड में घुमाना है। ऐसे रोल करते जाएंगे। देखिए कितना अच्छा डिज़ाइन बनकर आया है, बहुत सुंदर लगता है देखने में, एकदम यूनिक तरीका। एक और आपको बना के दिखा रही हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। ऐसे ही हर स्ट्रिप को पतले पतले में काट कर ऐसे हम गोल गोल घुमा देंगे। इसे आप छोटे या बड़े किसी भी साइज में बना सकते हैं। और ऊपर दोनों हाथों से पकड़ के इसे भी हम गोल गोल घुमाएंगे और इसका एक रोल बनाएंगे। देखिए दूसरा भी मैं आपको बनाकर दिखा दे रही हूँ। बाकी का ऐसे ही रोल बना लेंगे। फिर इधर कढ़ाई में तेल डाल दी थी, तेल गरम हो गया है। तेल अच्छा गरम होना चाहिए।
अब एक एक रोल को लेकर तेल में डाल देंगे। आप इसे बनाकर फ्रिज में भी रख सकती हैं और जब आपके वहाँ मेहमान आए तो फ्राई करके दे सकती हैं। आप इसे शाम के चाय के साथ या हल्की फुल्की भूख में भी खा सकती हैं। ये बच्चों को तो बहुत पसंद आएगा क्योंकि बच्चों को इसकी डिज़ाइन बहुत पसंद आएगी। इसे हमें मीडियम फ्लेम पे पकाना है। उलटते पलटते हुए इसे हमें जब तक पकाना है जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए, गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। धीरे धीरे देखिए इसका कलर चेंज हो रहा है। इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है। गोल्डन ब्राउन हो गया है। इसे हम एक एक करके निकाल लेंगे। यहाँ पर मैं एक एक करके सारे रोल्स को निकाल ली हूँ। देखिए हमारे सारे रोल्स बनकर तैयार हो गए हैं। देखिए हर तरफ से कितने अच्छे पके हुए, बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही खस्ता ये बनते हैं। इसे आप चटनी, केचप किसी के साथ भी खा सकते हैं, सभी के साथ ये बहुत टेस्टी लगता है। आपको देखने से ही पता लग रहा होगा कि ये कितने क्रिस्पी और खस्ता बने हुए हैं। इसे मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ। ये देखिए अंदर आलू की स्टफिंग कितनी अच्छी से भरी हुई है। एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये सभी को बहुत पसंद आने वाला है। बच्चों का तो ये फेवरेट होने वाला है। अगर आपको आज की रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।